expression for capacitance of a parallel plate capacitor with a conducting slab अब देखो हुआ क्या हमने parallel plate capacitor किया parallel plate capacitor की जो capacitance की value थी वो कितनी थी ? epsilon not a by d थी अब एक scientist आया वो कहता देखो ऐसा है कि वो बहुत बड़ी है principle of capacitor use करें और एक plate की जगा दो plates use करें इसी capacity बढ़ जाएगी और हमने देखा capacitance की value बढ़ गई एक और scientist आया वो गयता है काम करते हैं इन दो parallel plates के बीच में एक conducting slab को डाल देते हैं यानि के conductor डाल देते हैं conductor की क्या property है? conductor के अंदर E की value हमेशा क्या रहती है? 0 और conductor की surface या उसके अंदर हर point is an equipotential surface तो V की value हर point पर क्या रहती है? same तो मान लो ये q मैंने दिया और ये minus q मैंने दिया था आपने conducting plate को डाल दिया तो induction हो गई induction से क्या हुआ? plus q ने क्या produce किया? minus q और यहां पर plus q और minus q हमने last time भी ये case discuss किया था और हमने ये reason ढूंडा था कि इसके अंदर conductor के अंदर E 0 क्यों होता है तो मैं आंसर भी दिया था कि बाहर electric field की value अगर 10 है plus q और minus q की वज़े से तो अंदर भी plus q minus q की वज़े से उल्टी तरफ 10 है तो 10 और 10 आपस में होने की वज़े से net E की value conductor के अंदर क्या हो जाती है 0 अब मेरे को इसकी नई capacitance निकालनी है यहां पर E 0 कर ले न E 0 तो यहां पर इस region में यह वाला जो region है यहां पर हमने electric field apply किया था जिसका magnitude वही था जो पिछले case में था sigma by epsilon 0 तो यहां पर तो electric field होगा ना प्लस से माइनस प्लस से माइनस तो यह तो मैंने apply किया लेकिन यहां पर हो नहीं पाया क्योंकि conductor के अंदर E 0 हो जाता है लेकिन उसके बाहर तो exist करेगा तो उसके बाहर E कितना exist कर रहे है sigma by epsilon 0 कोई doubt इसमे points में आ रहे है sigma by epsilon not clear है अगे अगर यह conducting slab ना होती छोड़ दो तो यह पुराना case हो जाता मेरा यह वहला case हो जाता इस case में capacitance की value क्या आ जाती है epsilon not ay d आ जाती है तो अगर यह slab ना होती बिना slab के यह formula था पर क्योंकि अब यह slab है तो मेरे को यह actual plate है जिसके हो मैंने charge दिया था Q तो यह तो by induction आ रहे है सारे charges तो मैं actual charge तो पहली plate पे होता है Q तो अगर आप इस पूरे arrangement की capacitance की value निकालना चाहते हैं तो आप इस Q को इन दो आखरी plates के potential difference से divide कर दें यह देखो अगर आप Q को end to end plates के नए potential difference से divide कर दें तो नए capacitance हाजएगी अब एक काम करना पड़ेगा अपने को potential difference निकालना पड़ेगा यहां से लेके यहां तक कितने है देखो इस में से रास्ते में यह point भी आएगा फिर यह point भी आएगा क्योंकि यह conductor है conductor का surface is always equal potential तो जो भी आएगा V और V तो same रहेगा तो इस end से इस end में potential difference की value क्या आने वाली है 0 तो इस conductor के अंदर तो potential difference हो नहीं सकता तो कहां बचा यह बचा और यह बचा तो मेरे को इसका और इसका potential difference add करके जो भी answer आएगा क्योंकि इसका तो है नहीं potential difference आएगा corner to corner plate का अब potential difference होगता क्या है e into dr e into distance dr के जगा distance नहीं तो integration की जुरुत नहीं है because e to constant ही है तो e into length से multiply करेंगे potential difference हाजाएगा point यह कि इसके अंदर यह जो distance देख रहे हो यह कितने अगर total distance d था plate का distance t था तो यह और यह length मिलाके क्या हो जाएगी d minus d check कर रहे हो total length अगर कितनी थी d थी conducting slab की length अगर t थी तो बची भी length कितनी होगी d minus t इस d minus d में electric field कितना present है e naught तो potential difference की value क्या आएगी e naught को किस से multiply करेंगे d minus t से और जो conducting slab है उसमें electric field 0 है कितने region में t region में तो potential difference क्या आएगा 0 into t is 0 इसको तो ख्यार लिखने की जूद भी नहीं है पता ही था conductor के end to end potential difference 0 ही आता है तो मैंने potential difference निकाल लिया कैसे यहां पर यह length measure कर ली d minus t इसकी और इसकी मिलाके इस length में electric field e naught है तो e naught into d minus t पर e naught electric field की value क्या होती है sigma by epsilon naught sigma क्या होता है आता है charge by area तो यह किसकी value आ गई? potential difference की है तो capacitance की value क्या होगी? charge divided by potential difference इस potential difference को उठा के यहां पर put कर देंगे charge से charge cancel तो आपके पास यह value आ चाहेगी तो capacitance की value आएगी epsilon naught a upon d minus t तो यह formula note कर ले capacitance of a parallel plate capacitor with a conducting slab formula booklet में capacitance of a parallel plate capacitor with a conducting slab का formula epsilon naught a upon d minus t तो c का formula epsilon naught a upon d minus t यह note कर ले देखो इसमें क्या किया? अगर यह slab ना होती तो यह capacitance थी अगर यह slab है जिसकी thickness t है तो मेरे को नई capacitance निकालनी है जिसका formula q upon potential difference है, किसका potential difference इस plate का और इस plate का इस plate का potential difference होगा इसका potential difference प्लस इसका potential difference प्लस इसका potential difference तो कोनिक आ जाएगा इसका तो है यह नहीं क्योंकि एक भी potential है v and v same, v minus v 0 यह जो लंबाई है यह और यह मिलाके तो d minus t लंबाई है d minus t के अंदर electric field e naught है तो electric field को distance से जो multiply करते है e dot dr तो potential difference हाता है तो यह लंबाई d minus t है electric field की value किती है e naught है तो e naught को d minus t से multiply किया तो इस region का potential difference हा गया similarly इसको t से multiply किया तो इसका तो 0 आना ही था तो नया potential difference हा गया e naught sigma by epsilon naught sigma charge by area यह potential difference को यहां put कर दिया e naught है हाँ मैंने correction करवाय था इसको e naught करने को बोला था यह सारे e naught ही चल रहे है e naught इसलिए कि बाहर vacuum है इसलिए हर जगा naught लिखना चाहिए मैंने गलत किया यह e की जगा e naught लिखना चाहिए तो इसके अंदर potential difference को put करके answer आ गया पुराना answer बिना slab के यह था नया answer में denominator d-t हो गया denominator कम होने से capacity बढ़ गई तो यह answer आ गया मैंने करके भी दिखाया इस capacitance को इस capacitance से divide कर देंगे तो चेक कर सकते हो आपकी ratio d upon d minus t बचेगी which is greater than one c is greater than c not prove हो गया अब एक और आपके जैसा या मेरे जैसा scientist आया थोड़ा topic पढ़ लिया होगा उसने बहुत बढ़िया हो गया हम t को बढ़ा देते हैं d को बढ़ा नहीं सकते slab की thickness बढ़ा देते हैं और चौड़ी conducting slab डा लेंगे हाँ मैंने का सही है क्योंकि वो कह रहा है d to constant है मैं जितना t को बढ़ाऊंगा यह तो constant है denominator उतने कम हो जाएगा denominator कम होगा उतनी जादा capacitance हो जाएगी तो बढ़ी है मैंने का वो गरता फिर एक काम करो मैं एक काम करता हूँ इसकी slab जो है इसकी slab इतनी चौड़ी करूँगा कि इसी plates को touch कर जाएगी जितनी maximum है उतनी मैंने fit कर दी यानि कि d और t उसने क्या कर दिये बराबर करते है कि कहा तो यही कहा था उसे जितनी जादा उसके width करेगा slab की उतनी capacity बढ़ेगी तो बढ़िया हो गया तो d और t बराबर कर दिये denominator क्या हो गया zero capacitance क्या हो गई infinite यानि कि एक ऐसा capacitor बन गया मतलब जो किसी भी दुनिया के charge को store कर सकते है अच्छा हुआ कि बुरा हो गया है ठीक है अच्छी बात है तुम मतलब market जाओ दुकानदार को को एक बाल्टी चाहिए तुम कोगे कि वो कुछे का कितने लिटर की तुम को कि पांच लिटर की वोगेगा धाइस वरुपे की है लेकिन दुकानदार ये भी गएगा मैं आपक ऐसी बाल्टी दे सकता हूँ इसमें जादू है वो क्या और वो भी सिर्फ 200 रुपे की आप दुनिया भर का पानी store करवा सकते हैं उसमें फिर वो ही देते जिस vahा करेगा उसपाल्टी के अंहंदर छेद आप और और नीं पर रहेगा अब हquesते हैं पानी बैटकर क्या होगा पानी अर्थ में सारा पानी अर्थ में जाता जाएगा दुनिया भर का समुंदर पानी पानी में डाल दोगे तो ओप इत में जाएगा तो infinite capacity नहीं चाहिए ऐसी बाल्टी जो infinite capacity लेती है सेम हो रहे है जब तुमने पूरी slab fit कर दी इसमें इधर से बैटरी से तुमने चार्ज दिया conducting slab ने लिया और अर्थ में देना शुरू कर दिया तो store क्या हुआ कुछ भी नहीं सारा चाहतों अर्थ में चला गया तो इस capacitor का कोई फैदा नहीं है तो आपने इसमें conducting slab को तज नहीं करना plates of capacitor से अगर कर दिया तो समझें वो leak of charge हो गया वो store नहीं कर रहा वो अर्थ को दिता जा रहा है इसलिए mathematical answer भी क्या आया infinite not defined मत करना समझ में आ रहा है यहां तक तो finite thickness की ही slab रखने पड़ेगी